Radio KGMU Goonj 89.6 FM.
Good morning radio KGMU Goonj 89.6 megahertz की फ्रीक्वेंसी पर मैं हूं आपके साथ सुरभि। शो चल रहा है मॉर्निंग गूंज और मॉर्निंग गूंज के ओपन टॉक्स में आज हम बात करने वाले हैं बच्चों के दांतों में होने वाली प्रॉब्लम्स के बारे में। बच्चे एक ऐसे शख्स होते हैं जो दांतों को साफ़ करने में इतने नखरे दिखाते हैं, इतने नखरे दिखाते हैं कि उन दांतों को साफ़ करने के लिए भी हमें उन्हें लालच देना पड़ता है, बेटा ब्रश कर लो फिर आपको एक चॉकलेट देंगे। ऑल्दो उसी चॉकलेट की वजह से उनको ब्रश करवाना पड़ता है, लेकिन फिर भी अब देखिए दांतों को तो साफ़ करना पड़ता है ना, कुछ ना कुछ बच्चों को लालच देना पड़ता है। लेकिन उसके बावजूद अब बच्चे तो बच्चे हैं, वो कितना भी अच्छे तरीके से ब्रश कर लें, लेकिन जो प्रॉपर ब्रशिंग होती है वो नहीं हो पाती है। तो उनकी चीज़ों की वजह से, उन सारी चीज़ों की वजह से किस किस तरह की दिक्कतें होती हैं और क्या उसके ट्रीटमेंट रहते हैं और पेरेंट्स उसमें अपना क्या रोल निभा सकते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करने के लिए आज हमारे साथ हैं kgmu के department of orthodontics and dentofacial orthopaedics से Dr. Amit Nagar, जो कि वहाँ प्रोफेसर हैं। डॉक्टर साहब, welcome to the studio.
नमस्कार।
डॉक्टर, बच्चों के जो दांत होते हैं, देखिए जब पैदा होते हैं तब जब उनके दांत निकलना धीरे धीरे शुरू होते हैं, पहले दो दांत आते हैं, फिर नीचे के दो दांत, ऊपर के दो दांत, तो उसी एज से ही जब वो दो दांत ही आना उनके शुरू होते हैं तो मेरे ख्याल से तभी से पेरेंट्स को थोड़ा ध्यान देना शुरू कर देना चाहिए।
जी।
तो जब इस तरीके से उनके दांत आना शुरू होते हैं तो जाहिर सी बात है अगर दांत आ रहे हैं तो दिक्कतें भी आती हैं, क्योंकि अब इतने छोटे बच्चे को तो कोई भी ब्रश कराने में थोड़ा हम लोग सोचते ही हैं कि कैसे ब्रश कराया जाएगा।
जी।
तो किस किस तरह की प्रॉब्लम्स उनके दांतों में हो सकती हैं?
देखिए, बच्चा जब क 6 से 7 माह का होता है, तो सबसे पहले उसके नीचे के 2 सेंट्रल इंसाइज़र्स या 2 सामने वाले दाँत निकलते हैं। उसके बाद फिर सारे दाँत धीरे-धीरे आना शुरू होते हैं और लगभग ढाई साल की उम्र तक सारे दूध के दाँत आ चुके होते हैं, जिनकी संख्या 20 होती है। अब कहा यह जाता है कि जैसे ही बच्चे के मुँह में पहला दाँत निकले, तो उसके हाथ में ब्रश थमा देना चाहिए। अब वो ब्रश करे या मुँह में ले, लेकिन धीरे-धीरे उसको हाथ में पकड़ने की एक हैबिट बनेगी, उसको एक आदत बनेगी, वो धीरे-धीरे मुँह में ले जाएगा और कुछ ना कुछ साफ़ ज़रूर करेगा। इसके बाद जब सारे दांत लगभग 20 दांत जो मैंने बताए दूध के दांत होते हैं वो निकल आते हैं, तो बच्चों की इस उम्र में क्या होता है, खाने पीने का हिसाब थोड़ा सा अलग होता है। वो एक तो दूध पीते हैं, बिस्किट खाते हैं, माँ बाप चाचा चाची उनको खुश करने के लिए चॉकलेट्स देते हैं, वो मुलायम चीज़ें जैसे ब्रेड खाते हैं।
हम्म।
तो ये सारी चीज़ें दांतों के लिए बहुत ही ख़तरनाक हैं। क्यों? क्योंकि ये सारे जितने भी डेयरी और कन्फेक्शनरी प्रोडक्ट्स हैं दांतों के ऊपर चिपक जाते हैं और एक ऐसी पतली लेयर बना देते हैं जिससे दांतों की सफाई नहीं हो पाती। और अगर प्रॉपर ब्रशिंग ना हो पाए तो धीरे धीरे इस पर बैक्टीरिया डेवलप होने लगते हैं और दांतों की सड़न शुरू हो जाती है, जिसको हम लोग डेंटल कैरीज या दंत क्षय कहते हैं। अब इसमें क्या होता है, पहले सबसे पहले दांतों का रंग हल्का भूरा या काला होने लगता है और धीरे धीरे उसमें कैविटीज़ बनने लगती हैं, गड्ढे बनने लगते हैं। फिर उसमें और खाना फंसता है, धीरे धीरे ये गड्ढे बड़े होने लगते हैं और जब दांतों की अंदरूनी सतह तक ये गड्ढे पहुंच जाते हैं, जिसको हम लोग पल्प कहते हैं, तो बच्चों के दांतों में असहनीय दर्द होता है, बहुत भयंकर दर्द होता है और बच्चा दर्द में दर्द से कराहता रहता है।
हम्म।
तो हमें उस स्थिति के आने से पहले ही बच्चों को हमें ध्यान देना चाहिए। बच्चों के मुंह में अगर कोई भी ब्लैक स्पॉट या ब्राउन स्पॉट हो जो कि केरीज़ की शुरुआत होने की का द्योतक है, हमें उसी समय दांतों की फिलिंग करा लेनी चाहिए और एक डेंटिस्ट की सलाह लेनी चाहिए।
हम्म हम्म। अच्छा डॉक्टर साहब, जब इस इस तरह की कैविटीज़ और सारी चीज़ें होती हैं, इसके अलावा इन्हीं कैविटीज़ की वजह से बच्चों के दांत में कीड़े भी लगते हैं और हो सकता है जब धीरे धीरे जैसा कि आपने बताया कि वो जो गड्ढा है वो बढ़ता रहता है, जिसको आप लोग पल्प कहते हैं, उनकी वजह से दांत कमज़ोर भी जाहिर सी बात है पड़ जाते होंगे।
जी। जी।
लेकिन जब ये दूध वाले दांतों की बात आती है ना, तो पेरेंट्स, कुछ ऐसे पेरेंट्स हैं, मैं सबकी बात नहीं करूंगी, बट कहीं ना कहीं ये ख्याल आ जाता है कि ये तो दूध के दांत है, ये तो गिर जाएंगे।
हम्म हम्म।
तो क्या जो नए दांत निकलते हैं उनमें इस तरह की दिक्कत नहीं होती है? और ये जो इग्नोरेंस है कि ये तो दूध के दांत हैं, ये तो एक टाइम बाद गिर ही जाएंगे, फिर नए दांत निकलेंगे, तो कैसे उस चीज़ को ट्रीट करना चाहिए?
जी। ये देखिए, आपने बहुत ही अच्छा सवाल पूछा है। हम लोग अपने डेंटल ग्रेजुएट से भी ये पूछते हैं कि ये बताओ, जब पक्के दांत निकलने होते हैं तो ऊपर वाले ने या ईश्वर ने दो तरह के दांत क्यों बनाए, दूध के दांत क्यों बनाए, जब वो गिरने ही हैं तो ऊपर वाले दांतों की क्या ज़रूरत है।
हम्म।
तो मैं आज ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट सवाल है और ये बहुत सब बच्चों को, सभी पेरेंट्स को ये चीज़ मालूम होनी चाहिए कि जितनी इम्पोर्टेंस हमारे पक्के दांतों की है या परमानेंट टीथ की है, उतनी ही इम्पोर्टेंस या उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंस हमारे बच्चों के दूध के दांतों की होती है। क्यों? क्योंकि जब किसी भी ओरल कैविटी में, किसी के मुंह में भी जब दांत होंगे और फंक्शन होगा तभी उसके जॉज की या जबड़ों की ग्रोथ होगी। जैसे कि एक लेमार्क का सिद्धांत है कि जिस सिद्धांत है कि विज्ञान में जिस जिस पार्ट की भी एक्सरसाइज होती है उसकी प्रॉपर ग्रोथ होती है। तो अगर जबड़े में दांत ही नहीं होंगे, वो चलेगा ही नहीं, तो उसकी ग्रोथ होनी संभव नहीं है। इसीलिए दूध के दांत होते हैं और बच्चे इससे अपने उम्र के हिसाब से खाना खाते हैं और उसको यूज़ करते हैं और समय होने पे वो दूध के दांत गिर भी जाते हैं। अब अब सवाल ये है कि अगर परमानेंट दांत आने ही हैं तो दूध के दांतों में अगर कीड़ा लग भी रहा है तो उसकी केयर क्यों की जाए?
हम्म। हम्म।
तो इसके लिए इसका उत्तर ये है कि दूध के दांतों में जब कीड़े लगते हैं तो वो धीरे धीरे नीचे तक पहुंच जाते हैं, दांतों की जड़ों तक पहुंच जाते हैं। और ये भी देखा गया है कि वो जो परमानेंट दांत उसके नीचे बन रहे होते हैं ये उनको भी ख़राब कर सकते हैं। साथ ही साथ जो समस्याएं उस समय प्रेजेंट में हो रही होती हैं, जैसे कि दांतों का सूजना, मसूड़ों का सूजना, उसमें से पस आना, दर्द होना, तो इन सब चीज़ों को बच्चा क्यों झेलेगा? तो इससे पहले ही हमें सारी चीज़ें जो हैं इनका इलाज कर लेना चाहिए प्रॉपरली। और जितनी इम्पोर्टेंस, मैंने फिर से मैं कहना चाहता हूँ, जितनी इम्पोर्टेंस परमानेंट दांतों की है उतनी ही इम्पोर्टेंस दूध के दांतों की भी है।
बिल्कुल, तो कहीं भी हमें अपने दिमाग में ये चीज़ नहीं रखनी चाहिए कि अजी ये तो दूध के दांत हैं, तो आज नहीं तो कल गिर ही जाएंगे, तो इनका क्या ख्याल करना।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
ख्याल आपको उनका भी रखना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि उनमें कोई प्रॉब्लम हो आपके दूध के दांतों में और वो आपके परमानेंट दांतों को नीचे डैमेज कर दे, क्योंकि आपको अंदर नहीं पता कि आपका परमानेंट दांत कितना बन चुका है या क्या चीज़ है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
डॉक्टर साहब, बच्चों के टेढ़े मेढ़े दांत निकलते हैं, हम अक्सर देखते रहते हैं, वही दांत जो अब निकल गए हैं टेढ़े तो वही बड़े होने पर भी टेढ़े ही दिखते रहते हैं।
जी।
तो इनके पीछे की वजह क्या होती है? कुछ लोग कहते हैं कि जब दांत टूट जाते हैं तो जीभ वीभ नहीं लगानी चाहिए, बड़े बुजुर्ग ऐसा कहते रहते हैं कि इन्होंने बड़ी जीभ लगा दी होगी, इस वजह से इनका दांत टेढ़ा निकला। क्या ये बात सच है कि इसी वजह से दांत टेढ़े निकलते हैं?
देखिए, मैं पहले आपको ये बताना चाहूँगा कि मैंने आपको बताया था जब ढाई साल में सारे दूध के दांत निकल चुके होते हैं, फिर बच्चा जब छः साल का होता है तो छः साल से यही दूध के दांत टूटना शुरू हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
और सबसे पहले जो दांत निकले थे नीचे के सामने वाले सेंट्रल इंसाइजर्स निकले थे नीचे वाले जबड़े में, वो गिरना शुरू होते हैं और उसकी जगह परमानेंट टीथ आते हैं। तो ये परमानेंट टीथ निकलने का सिलसिला और दूध के दांत गिरने का सिलसिला ये लगभग तेरह साल तक जारी रहता है। तो छः से तेरह साल का जो पीरियड होता है, इसमें बच्चों के मुंह में परमानेंट दांत भी होते हैं और दूध के दांत भी होते हैं। ये एज भी बहुत ही क्रिटिकल और बहुत ही इम्पॉर्टेंट होती है बच्चों के दांतों की देखरेख करने के लिए। पहला मैंने आपको बताया कि दांत, बच्चों के दांतों में कीड़े नहीं होने चाहिए इस उम्र में। दूसरा ये कि ये जो उम्र होती है इसमें बच्चों के मुंह में बहुत सारी इस तरह की आदतें डेवलप हो जाती हैं, जैसे अंगूठा चूसना, जीभ से दांतों को ढकेलना, मुंह खोल के सोना, नाखूनों को काटना, नेल बाइटिंग। तो ये सारी हैबिट्स जो हैं ये दांतों को बहुत ही ख़राब करती हैं और धीरे धीरे दांतों का अलाइनमेंट जो नॉर्मल होना चाहिए वो नॉर्मल से एबनॉर्मल होने लगता है। दूसरा कारण ये है कि अगर बच्चों के माता पिता में दांत बाहर निकले हुए हैं या टेढ़े मेढ़े हैं तो भी संभावना होती है कि बच्चों के दांत टेढ़े मेढ़े हो जाएं। हालांकि बच्चों में कोई अगर ख़राब आदत नहीं भी है अंगूठा चूसने की या जीभ से दांतों को ढकेलने की या मुंह खोल के सोने की, तो भी हेरिडिटी की वजह से या अनुवांशिकता की वजह से बच्चों के दांत टेढ़े मेढ़े या बाहर निकले हुए हो सकते हैं। लेकिन अधिकतर संभावना यही होती है कि जब बच्चों को कोई ख़राब हैबिट है, जीभ से दांत ढकेल रहे हैं या समय से दूध का दांत नहीं गिरा है या परमानेंट दांत समय से पहले निकल आया है, तो वो क्या होता है कि वो अपनी दिशा से भटक जाता है और दांत टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं। तो एक सवाल आपने अभी पूछा था कि क्या बच्चे अगर जीभ से दांतों को ढकेलें तो क्या वो टेढ़े हो सकते हैं, तो इसका उत्तर है हाँ।
हम्म।
क्यों? क्योंकि जीभ से अगर बच्चे दूध के दांतों पर परमानेंट दांतों को ढकेलते रहेंगे तो धीरे धीरे प्रेशर पड़ते पड़ते वो दांत टेढ़े हो सकते हैं और बाहर निकल सकते हैं। तो इस तरह की आदत अगर किसी भी बच्चे में देखी जाती है तो आपको तुरंत अपने डेंटिस्ट या ऑर्थोडोंटिस्ट से सलाह लेनी चाहिए ताकि वो उसमें प्रॉपर अप्लायंस वगैरह लगा सके और इस तरह से बच्चों के दांत टेढ़े मेढ़े ना हो।
हम्म। अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी देखा गया है कि कई बार बहुत छोटे-छोटे से बच्चे होते हैं जिनके दांतों में हम लोगों ने देखा कि वो लोग ब्रेसेस का इस्तेमाल करते हैं, तो वो कब ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि इतने दांत कैसे बच्चों के बाहर आ जाते हैं कि छोटे-छोटे बच्चे ब्रेसेस लगाकर घूम रहे हैं?
देखिए, ब्रेसेस लगाने के लिए एक उम्र जो है वो लगभग आठ या नौ साल से पहले तो हम लोग ब्रेसेस नहीं लगाते हैं, क्योंकि जो भी ब्रेसेस लगते हैं वो परमानेंट टीथ में ही लगते हैं और दूध वाले दांतों में ब्रेसेस नहीं लगाए जाते हैं आमतौर पे, जब तक कि कोई बहुत ही ऐसी आवश्यकता ना हो।
हम्म। हम्म।
दूसरा, ये ब्रेसेस लगाने का कारण मैंने बताया, या तो बच्चों के दांत टेढ़े मेढ़े हों या बाहर निकले हुए हों या उनका अलाइनमेंट प्रॉपर ना हो, आगे पीछे हो, तो ये हम लोग आठ या नौ साल के बाद से इसका इलाज प्रारंभ करते हैं। लेकिन जो इसकी आइडियल एज होती है, सबसे उत्तम एज होती है इस इलाज को करने की, वो लगभग ग्यारह से तेरह साल के बीच में होती है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि इस वक्त लगभग सारे दूध के दांत गिर चुके होते हैं और परमानेंट दांत सारे मुंह में आ चुके होते हैं। बच्चे की हड्डी मुलायम होती है, दांतों का मूवमेंट जल्दी हो जाता है और जो ट्रीटमेंट हम लोग बाद में दो या तीन साल में कर सकते हैं वो अभी हम लोग एक या डेढ़ साल में ही कंप्लीट कर लेते हैं। जी।
11 से जो 13 साल वाली जो उम्र है वो सबसे ज़्यादा बेटर होती है ब्रेसेस के लिए।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
डॉक्टर साहब, अभी हमने बात करी कि बच्चों में कैविटीज़ की शिकायत होती है। सबसे पहली दिक्कत तो यही आती है कि अगर वो दांतों का ख्याल नहीं रखते हैं अपने तो कैविटीज़ हो जाती हैं। दूध के दांत के बारे में बात करी, अब बात करते हैं, कई बार हमने ऐसा नोटिस किया है कि बच्चों के दांत ना हल्के पीले से होते हैं, चाहे वो कितना भी ब्रश करें या प्रॉपर क्लीनिंग करवा लें, या फिर हम देखते हैं कि साइड से ना वो ग्रेश ग्रेश या फिर धीरे धीरे वो ब्लैकिश होने लगते हैं।
जी।
अब कुछ लोग कहते हैं हो सकता है बचपन में चोट लग गई होगी, इस वजह से दांत ऐसे हो गए।
हम्म। हम्म।
तो क्या ये किसी चोट की वजह से होता है या कुछ कमी होती है दांतों में किसी चीज़ की?
देखिए, बच्चों के दांतों में जो भी स्टेन्स होते हैं, बच्चे या बड़ों के दांतों में दो तरह के होते हैं। एक तो होते हैं एक्सट्रिंसिक, जो बाहर से ही होते हैं और इनको साफ़ किया जा सकता है, हम लोग मशीन से या अपने उपकरण द्वारा इसको साफ़ कर सकते हैं। दूसरे होते हैं इंटरनल या इंट्रिंसिक स्टेन्स, जो बाहर से हम चाहें जितनी भी सफाई कर लें लेकिन उसकी सफाई नहीं होती। क्यों? क्योंकि वो दांतों के जो मटेरियल है उसी में इन्वॉल्व होते हैं, पूरे इंटरनल स्टेन्स होते हैं, तो वो निकलते नहीं हैं। अब सवाल ये है कि इसका कारण क्या है, इंट्रिंसिक स्टेन्स का क्या कारण है? एक्सट्रिंसिक एक्सट्रिंसिक स्टेन्स या बाहरी स्टेन्स हैं, ये तो पान मसाले से, पान खाना खा, पान खाने से, तंबाकू से या बहुत मसालेदार चीज़ें खाने से भी हो जाते हैं और वो सब साफ़ हो जाते हैं। लेकिन अगर अंदरूनी रंग या बदरंग हो गए हैं दांत, तो इसका मुख्य वजह होता है दांतों में कुछ इस तरह की फ्लोरोसिस या इस तरह की बीमारी हो जाती है, जिस कई बेल्ट ऐसी होती हैं जहाँ पे पानी में फ्लोराइड कंटेंट बहुत ज़्यादा है, तो फ्लोराइड कंटेंट ज़्यादा होने से वो दांतों में पीलापन या अजीब सा सफ़ेद चौकी कलर आ जाता है, जिसको हम लोग फ्लोरोसिस कहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये फ्लोरोसिस किसी भी दवा से ठीक नहीं होती। ब्लीचिंग हम लोग करते हैं, लेकिन ब्लीचिंग से कुछ हद तक ये कम हो जाते हैं, लेकिन पूरे कम नहीं होते। दूसरा, आपने जैसा कि अभी कहा कि चोट लगने से, अगर किसी दांत में चोट लग जाए तो उसके अंदरूनी हिस्सा जो पल्प होता है, वहाँ पे अगर रक्त को, रक्त जितनी भी धमनियाँ हैं उनमें ब्लड जम जाता है, खून जम जाता है, तो उसकी वजह से भी दांतों का रंग काला हो जाता है।
हम्म।
लेकिन उसका इलाज संभव है, उसके ऊपर हम लोग कैप या कोई भी वीनियर या लैमिनेट्स लगा के उसको हम लोग ठीक कर देते हैं। और फ्लोरोसिस अगर हो रही है तो उसका इलाज भी दवाओं से नहीं है, उसमें भी हम लोग लैमिनेट्स या वीनियर्स लगाते हैं, पूरी एक लेयर लगाते देते हैं दांतों के ऊपर, तो उससे दांतों का रंग जो पीला है वो छुप जाता है।
हम्म।
तो ये दो मुख्य कारण हैं। इसके अलावा कुछ माताएं जब गर्भवती होती हैं तो अगर वो टेट्रासाइक्लिन आदि दवाएं इस प्रकार की लेती हैं, तो भी बच्चों के दांतों में देखा गया है कि पीलापन आ जाता है। या बच्चे अगर छोटे हैं, अब तो हालांकि टेट्रासाइक्लिन नाम की दवा का इस्तेमाल बहुत कम होता है, पहले बहुत होता था, फिर भी जहाँ पे गाँवों में या देहात के क्षेत्र में अगर कुछ डॉक्टर अभी इसको दे रहे हैं तो उसकी वजह से भी दांतों का रंग पीला हो सकता है।
हम्म। तो मतलब इसका कोई प्रॉपर इलाज नहीं होता है, बस आप लोग एक आर्टिफिशियल कह सकते हैं कि उसको सफ़ेदीपन जो है वो आप दांतों को दे सकते हैं।
जी बिल्कुल, हाँ, इसका कोई मेडिसिनल इलाज नहीं है, इसको हम लोग बाहर से ही कवर कर सकते हैं, लैमिनेट्स लगा सकते हैं इसमें।
तो ये जो फ्लोरोसिस आपने बताया ये एक्चुअल में हो, वो एक तो आपने बताया उसकी वजह से, या किसी किसी शहर का सुना है कि शायद जल स्तर में उस तरह की चीज़ें पाई जाती हैं उसकी वजह से भी ये सारी चीज़ें, तो ये क्या हर इन, हर हर किसी को हो जाता है या किसी के जैसे एक होता है ना कि एक किसी के इम्यून सिस्टम वीक है तो उसको ये दिक्कत हो जाती है, या इसकी बॉडी में ये चीज़ की कमी इसलिए उसको ये हो जाता है, तो क्या उस जगह रहने वाले या उस तरह का पानी पीने वाले हर इंसान के दांत ऐसे हो जाते हैं?
जी। जी। जी बिल्कुल, उस बेल्ट में रहने वाले, देखिए कई बेल्ट हैं हमारे प्रदेश में, यहाँ फिरोज़ाबाद के आसपास है, अलीगढ़ के आसपास है, बाराबंकी के आसपास है, आगरा के आसपास है, वहाँ पे फ्लोराइड रिच बेल्ट हैं जहाँ पे खाली दांत ही नहीं हड्डियों की फ्लोरोसिस भी देखी गई है और पूरी पूरी कम्युनिटी में देखी गई है।
हम्म।
तो जिस समय बच्चों के दांत बन रहे हों या हड्डियों हड्डियाँ ग्रो कर रही हों, तो उसमें अगर ये पानी फ्लोरोसिस युक्त, फ्लोराइड युक्त चला जाता है, अधिक फ्लोराइड युक्त, तो इस तरह की प्रॉब्लम देखी जाती है और पूरी पूरी कम्युनिटी में होती है।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि उससे कोई अछूता रह जाए, सभी को हो जाता है।
तो मतलब कुल्ला उल्ला भी नहीं करना चाहिए फिर उस टाइम पे ऐसे पानी से?
नहीं, कुल्ला आप कर सकते हैं। मैंने बताया कि वो पीने के बाद वो शरीर के सिस्टम में या ब्लड में आ जाता है, तभी नुकसान करता है। कुल्ला करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
डॉक्टर साहब, हमने बच्चों के दांतों के बारे में बात कर ली, अब पेरेंट्स जो सुन रहे हैं, क्योंकि अब बच्चों को ब्रश कराना एक बड़ा ही मुसीबत का काम जिसको बोलते हैं ना, कि उनको किस तरीके से पेरेंट्स ब्रश करा सकते हैं, बड़ी ड्यूटी हो जाती है उन लोगों की। जो मैं कहूँ कि छोटे बच्चे के छः सात साल वाले बच्चे भी बस आएंगे ऐसे गिटगिट गिटगिट किया और हो गया, प्रॉपर ब्रशिंग नहीं हो पाती है। तो ऐसे में पेरेंट्स को क्या करना चाहिए?
देखिए, मैंने बताया कि बच्चे तो थोड़ा सा ज़िद्दी होते हैं और उनको ये उम्मीद करना उनसे कि वो अपने आप ब्रश कर लेंगे या अपनी अपने मुंह की सफाई खुद कर लेंगे, ये उम्मीद करना तो थोड़ा सा गलत होगा।
हम्म।
तो इसमें हम पेरेंट्स को ही ध्यान रखना चाहिए और इसमें कुछ तीन चार की पॉइंट्स हैं जो मैं आपको बताना चाहूँगा। पहला तो ये है कि जितने भी कन्फेक्शनरी प्रोडक्ट्स हों, यानी कि बिस्किट हुए, ब्रेड हुई, बंस हुए या चिपकने वाली जिस तरह के रस हुए, ये जो बच्चे खाते हैं, इनको बहुत ज़्यादा ना दिए जाए, क्योंकि ये दांतों पे चिपक जाते हैं और फिर ये कीड़ा लगने या डेंटल केरीज का कारण होते हैं। दूसरा ये कि बहुत ही मीठे और चिपचिपे पदार्थ जैसे चॉकलेट्स हुई, कैंडीज़ हुई, बहुत बच्चों को प्यार ला आप दुलार ना करें, करें लेकिन टॉफ़ी या चॉकलेट दे के ना करें।
हम्म।
ये चीज़ें कम देनी चाहिए। तीसरा ये कि फल, ताज़े फल और ताज़ी सब्जियों का प्रयोग कोशिश करना चाहिए कि अधिक से अधिक करें। चौथा ये कि सुबह और रात दोनों टाइम ब्रश ज़रूर कराएं। रात में तो ज़रूरी कराएं, सुबह एक बार चाहे भूल भी जाएं, रात में अगर बच्चा ब्रश खुद नहीं करता तो उसको अपने साथ सामने खड़ा करके उसको ब्रश करवाएं। और पांचवा ये कि जब भी कोई प्रॉब्लम हो, अगर प्रॉब्लम नहीं भी हो तो हर छः महीने में अपने डेंटिस्ट से सलाह ज़रूर लें, उससे जांच ज़रूर करवाएं।
डॉक्टर साहब, जाने से पहले जो पेरेंट्स इस वक्त आपको सुन रहे हैं, एक प्रॉपर डेंटल केयर के बारे में हम बात करें, एक जनरल डेंटल केयर जो हर एज ग्रुप के लोगों को करनी चाहिए, उसको लेकर क्या मैसेज देना चाहेंगे?
जी। अ, मेरा मैसेज यही है कि ज़्यादा मीठे चिपचिपे पदार्थ का प्रयोग कम करें, अपनी दांतों की सफाई पे ध्यान रखें, एक अच्छा ब्रश और अच्छा पेस्ट का इस्तेमाल करें, टूथ पाउडर यूज़ ना करें क्योंकि उससे दांत घिसने लगते हैं, सेंसिटिविटी हो जाती है। और सुबह से ज़्यादा ब्रश करना रात में ज़्यादा ज़रूरी होता है। और अगर छः महीने नहीं तो साल भर में एक बार ज़रूर अपने दंत चिकित्सक से या डेंटिस्ट से सलाह लें, क्योंकि कई प्रॉब्लम्स ऐसी होती हैं जो आप खुद नहीं देख सकते, लेकिन दांतों के बीच में जैसे कैविटीज़ डेवलप हो रही हैं या पायरिया हो रहा है तो वो डेंटिस्ट अपने उपकरणों से देख के उसका प्रॉपर समय रहते इलाज कर सकता है।
एक कोई डॉक्टर साहब कहते हैं कि एक टाइम पीरियड के बाद इंसान को अपना ब्रश भी चेंज कर लेना चाहिए।
जी देखिए, यूजुअली क्या होता है कि एक ब्रश हम लोग खरीदते हैं और वो सालों साल यूज़ करते रहते हैं जब तक उसके दांत ब्रिसल्स जो है टेढ़े नहीं हो जाएं। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपके ब्रिसल्स छः महीने तक टेढ़े नहीं भी होते तो आप उसको चेंज करके एवरी सिक्स मंथ्स आपको अपना ब्रश चेंज कर लेना चाहिए। जी।
बिल्कुल, तो इन छोटी-छोटी चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा और दांतों के लिए भी आपको एक प्रॉपर, जैसे कहते हैं ना, बॉडी चेकअप इंसान को कराते रहना चाहिए, उसी तरीके से बॉडी में आपके दांत भी आते हैं तो उन दांतों का भी चेकअप आप कराते रहिए और इस तरह की चीज़ों से बचिए और नाइट ब्रश बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Thank you so much doctor, इतनी इंपॉर्टेंट वाली इन्फॉर्मेशन देने के लिए, अपना प्रीशियस टाइम देने के लिए। Thanks a lot.
Thank you, thank you.
अत्यंत हर्ष और गर्व की बात है कि रेडियो kgmu गूंज आप हमारी फ्रीक्वेंसी 89.6 मेगाहर्ट्ज़ पर तो सुन ही सकते हैं, साथ ही विश्व के किसी भी कोने में सुन सकते हैं हमारे kgmu गूंज के एप्लीकेशन के साथ, जो अब एंड्रॉइड और आईओएस दोनों पर मौजूद है। एंड्रॉइड यूजर्स हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर पर और आईओएस यूजर्स ऐप स्टोर पर जाकर टाइप करें kgmu गूंज और डाउनलोड करें जानकारी और मनोरंजन से भरपूर हम सबका अपना radio station radio KGMU Goonj 89.6 FM।
Radio KGMU Goonj 89.6 FM.